Hello and welcome to online schooling. बच्चों, आज हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है punctuation Marks यानी विराम चिन्ह। अब वैसे तो punctuation Marks बहुत सारे होते हैं, है ना, लेकिन आज हम मेनली फाइव punctuation Marks के बारे में ही पढ़ेंगे, ठीक है। पहला है full stop, और साथ में ही जैसे मैं जैसे मैं पढ़ रही हूँ साथ में आप एक साइन, एक निशान साथ में देख रहे होंगे, वो उसका निशान है, उसे भी ध्यान से ही देखिएगा, ठीक है। और जैसे जैसे मैं रीडिंग कर रही हूँ, आप हो सके तो मेरे पीछे पीछे रीडिंग करिएगा, क्योंकि आपको वर्ड को पढ़ना आना चाहिए, ठीक है। First is full stop, second comma, third exclamation mark, fourth question mark, fifth apostrophe. अब फर्स्ट देख लेते हैं कि full stop लगता कब है, ठीक है। full stop जो है वो मेनली दो केसेस में लगता है, दो कंडीशंस पे लगता है, ठीक है। First is end of sentence और सेकंड है एब्रीविएशन। अब ये एंड ऑफ सेंटेंस क्या हुआ? He is going, she is eating. He is going एक वाक्य है जो कि पूरा हो चुका है। He is going, वो जा रहा है। She is eating, वह खा रही है। तो जहाँ पर हमारा वाक्य ख़त्म हो जाता है वहाँ पर हम full stop लगाते हैं। सेकंड है एब्रीविएशन। एब्रीविएशन होता है जब हम किसी बड़े वर्ड को छोटा करके लिखते हैं। अब जैसे फर्स्ट वर्ड देखिए, एम आर और full stop लगा है, ठीक है, तो उसका मतलब हुआ मिस्टर को मैंने शॉर्ट करके लिख दिया। E G example, E T C etcetera, I E that is A M और पी एम, सुबह और शाम, ठीक है। उसके बाद हम सेकंड देखते हैं comma, साथ साथ में उसका साइन, उसका निशान भी देख लीजिए। अब सेंटेंस देखो, Raju, Seema, Tom and Anu are playing. जब हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करते हैं तो पहले की जो चीज़ें हैं जैसे राम, सॉरी राजू, सीमा, टॉम, इनके बीच में हम comma लगाएंगे इनको सेपरेट करने के लिए, इनको अलग-अलग बताने के लिए, ठीक है। और जैसे अनु लास्ट वर्ड है तो लास्ट से पहले हम comma नहीं लगाते, उससे पहले हम एंड लगा देते हैं, ठीक है। और जैसे ही सेंटेंस ख़त्म हो गया है वाक्य, उसके बाद full stop लगा देंगे। सिमिलरली सेकंड वाक्य में भी देखिए, I bought a new pen, rubber and scale. अब पेन, रबर पहले दो सेंटेंस थे इसलिए उसके बीच में comma लगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं exclamation mark. इसे पढ़ना ध्यान से सुनिएगा और मेरे पीछे रिपीट करने की कोशिश कीजिएगा। Exclamation mark, exclamation mark कब लगता है? सडन फीलिंग, यानी अचानक से, अचानक से खुशी हुई हो, अचानक से कुछ दुख की बात हो, ठीक है। जब सडन रिएक्शन होता है, ऑल ऑफ अ सडन हम किसी तरह से रिएक्ट करते हैं, जैसे वाओ, ओह, हुर्रे, हे, तो ये जो वर्ड्स हैं ये हमारा रिएक्शन शो करते हैं कि किसी चीज़ को देख के एकदम खुश हो जाओ। Okay, next is question mark.
और
अब क्वेश्चन मार्क आप में से मैक्सिमम बच्चों को पता होंगे जिन्होंने पिछली वीडियो को ध्यान से देखा होगा।
सही बात चलो पर आप ध्यान रखना, आप मैं देख रहा हूँ आप
हमने एक video question mark question words की भी की थी जिसमें मैंने आपको क्वेश्चन मार्क के बारे में बताया था।
और पानी वो भी वाटर भी है वो।
जितने भी क्वेश्चन वर्ड्स होते हैं जैसे why, what, who, how, where, when, whom, who, all these question words, जब हम क्वेश्चन वर्ड्स यूज़ करते हैं तो लास्ट में हमेशा क्वेश्चन मार्क लगता है, ठीक है।
नाक को तो छोड़ो, नाक छोड़ो, पर ऐसे वेट वेट वोट का ध्यान रखना, पानी का ध्यान रखना। आप आप साइड पे रहते हैं ना, तो थोड़ा सा
जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि क्वेश्चन पूछते हैं तो question mark, right.
बीमार तो नहीं पड़ना बस थोड़ा सा।
Next is apostrophe. इसे भी दोबारा से देख लीजिए कैसे पढ़ेंगे।
अब वो तो ना, अब दुश्मन ज़्यादा तो होएगा।
apostrophe, apostrophe. अब ध्यान से देखिए apostrophe कहाँ लगता है। Radha's bag, teacher's pen, mother's, father's.
अच्छा।
इसमें अगर apostrophe नहीं लगाएंगे दैट इज़ रॉन्ग। इसका मतलब का, जैसे मदर का, फादर का, राधा का, टीचर का, ठीक है।
चलो हाँ और क्या, काम देख लीजिए, मेरे को बिल्कुल ही नहीं।
अब इन सब के साथ साथ एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है कैपिटल लेटर, यानी कि जिसको आप बोलते हो बिग ए बी सी डी, ठीक है।
सही बात है। वो हर हर क्वारंटीन में फिर आखिरी कॉल तो हमारे संजू को कर रहा हूँ मैं। संजू कभी संजू कभी संजू मैसेज आता है, संजू को कॉल आते हैं उन्हें नीचे से कि हाँ जी कितना काम चल रहा है, क्या चल रहा है जी, ऐसे हो रहा है वैसे हो रहा है।
कैपिटल ए बी सी डी होती है big A B C D Z तक। अब कब लगता है कैपिटल लेटर? या तो full stop जब लगता है ना, कोई सेंटेंस पूरा होता है तो हम full stop लगाते हैं, full stop के बाद जब हम लिखना शुरू करते हैं तो वो कैपिटल लेटर से होता है, ठीक है।
तो भाई संजू को भी पता है कि मार्केट ऐसे मीटिंग हो रही है, जो भी चल रहा है उसको संजू भी
या फिर कोई नया सेंटेंस शुरू कर रहे हो तब, किसी का नाम लिख रहे हो तब, या कोई एब्रीवेशन जैसे हमने पहले की है।
उसके साथ भी काम है, बार बार से काम और विश्वास आपस में है वैसे, सच बताओ। हाँ
अब आपको जो स्क्रीन पर दिख रहा है इसकी एक स्नैपशॉट ले लीजिए और इसको नोटबुक में लिखने के बाद पंक्चुएट कीजिए। Number 1, Raju, Neeta and Rohan are playing.
सारी जानकारी होगी उसको नीचे कि ऐसा चल रहा है, वैसा चल रहा है, ऐसा चल रहा है, ये हो गया, ये टूट गया, वो टूट गया, सब पल पल की खबर होनी उसको, ये बता दूं मैं आपको।
Second, they are eating ice cream.
कुछ नहीं और बाकी ठीक है, चलो तो फिर वीडियो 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 तो बाकी से काफी ज्यादा है।
Third, Aman is going to Goa. Next, my mother's name is Priya. इन सारे वाक्यों में फोर आपको सेंटेंसेस दिए गए हैं, इसमें आपने पंक्चुएशन करनी है, ठीक है। अब स्क्रीन, अब देखिए स्क्रीन पे मैंने आपको जहाँ पे सर्कल किया है वो थोड़ा सा हिंट दिया है, लेकिन आपने खुद से करने की कोशिश करनी है इनको, ठीक है।
तो आज भी आज वीक में होती है ये? क्या बोला?
और अपनी मैम को, अपनी टीचर को व्हाट्सएप कर देना है ताकि वो चेक कर सके इन, इनको कि आपसे कहीं कोई गलती हुई हो तो वो आपको करेक्ट कर सकें।
बंदे को बोल ये घर पे आ जाओ।
आप हर रोज़ वीडियो देखते हो, आपको वो वीडियो कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा।
अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ और किसी और के साथ भी चाहें तो शेयर कीजिएगा। सब्सक्राइब करेंगे चैनल तो हर रोज़ जो भी वीडियोस डलती हैं वो आपको इमीडिएटली देखने को मिलेगी।
काम कर
और हाँ, बेल आइकन दबाइएगा ज़रूर, क्योंकि जैसे ही वीडियो डलती है you can immediately get a notification कि वो नई वीडियो डल चुकी है और आप उसको देख सकते हैं।
और बस।
Okay, thank you for watching the video. Take care of yourself. Bye bye.